नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। इस समय देश में एक बहुत दिलचस्प प्रतियोगिता चल रही है, कंपटीशन चल रहा है। ऐसा कंपटीशन जो अपने आप में अनूठा है। इसमें इस समय सिर्फ तीन लोगों के नाम हम लेंगे, हो सकता है आगे यह लिस्ट बढ़ भी जाए। कानून मंत्री किरण रिजिजू, गृह मंत्री अमित शाह जी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। इन तीनों के बीच एक अजब सी होड़ लगी हुई है, ठीक कमोबेश वैसी ही जैसी किसी वीडियो को वायरल करने के लिए लोग आपस में प्रतियोगिता करते हैं, उसी तरह का कंपटीशन है, तकरीबन वही सीन है यहाँ। किरण रिजिजू राहुल गांधी को निशाना पे लेते हैं और कहते हैं कि सब कुछ ड्रामा कर रहे हैं, एक परिवार अपने को सबसे ऊपर समझता है।
The basic issue is Congress party treats one family, one leader from a family as a person above the country. Forget about above the party. This kind of sycophancy towards one family is not good sign for the democracy.
और उधर गृह मंत्री अमित शाह जी दंगाइयों को उल्टा लटकाने की बात कहते हैं और फिर मोदी जी चलते हैं तुरप का पत्ता। वह कहते हैं कुछ लोगों ने सुपारी दे रखी है,
इसके लिए इन लोगों ने भांति भांति के लोगों को सुपारी दे रखी है और खुद भी मोर्चा संभाले हुए हैं।
और देखिए ये जो शब्द हैं, सुपारी लेना, उल्टा लटकाना, ड्रामा करना, यह सब भारतीय लोकतंत्र में किस तरफ जा रही है नेताओं की भाषा, किस तरफ बढ़ रहा है विपक्ष को निशाने पर लेता हुआ सत्ताधारी दल, इसकी कहानी बहुत ठोस रूप में हमसे आपसे कह रहा है। सबसे पहले बात राहुल गांधी जी की। राहुल गांधी जी की वजह से बहुत परेशानी में है भारतीय जनता पार्टी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनके तमाम मंत्री। एक के बाद एक वे नया सिरदर्द दे रहे हैं। अब देखिए ना, देश के कानून मंत्री को कितनी परवाह है, कितनी चिंतित है वह कि आखिर राहुल गांधी खुद क्यों जा रहे हैं सूरत। वे देश की संसद में उस गलियारे में खड़े होकर बताते हैं कि राहुल गांधी जी को अपने केस की सुनवाई के लिए खुद जाने की कोई जरूरत नहीं है। वे सूरत जाकर एक ड्रामा कर रहे हैं, बस यहीं रुकते नहीं हैं, वे आगे और बढ़ते हैं और कहते हैं कि दरअसल राहुल गांधी वहां जाकर वहां के पूरे के पूरे लीगल सिस्टम पर, वहां के जजों पर दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं और ये बात उन्हें बिल्कुल गवारा नहीं। और फिर इसके बाद शुरू हो जाता है भाजपा प्रवक्ताओं की इसी भाषा में अलग-अलग ढंग से बोली।
जब आपका कन्विक्शन हो गया तो आप जो अपीलेट कोर्ट को आप डराने के लिए, जुडिशरी को आप धमकाने के लिए ये जो नाटक कर रहे हैं, ये बिल्कुल ठीक नहीं है। मैं इसका खंडन करता हूं।
कांग्रेस पार्टी का कांग्रेस पार्टी कह कांग्रेस पार्टी कह रही है कि अगर आप जुडिशरी पे प्रेशर की बात कर रहे हैं तो सबको पता है कि कौन सी पार्टी जुडिशरी पे प्रेशर करी वो आपके।
विषय वो नहीं है। हम लोग जुडिशरी का जो बात होता है वो एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज का है। यहाँ मैं जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट का बात कर रहा हूं कि कोर्ट ने जब किसी को कन्विक्शन कर दिया तो उसके बाद ये जो ड्रामा कर रहे हैं, ये बेसिकली जो ऊपर के जो अदालत है उसको ऊपर में दबाव डालने के लिए, डराने के लिए ये कांग्रेस का ड्रामा है। इसलिए मैंने कहा कि कांग्रेस पार्टी पूरे के पूरे एक परिवार को देश से ऊपर मानते हैं। उनके लिए कोर्ट, डेमोक्रेसी कुछ नहीं बचा है कांग्रेस के लिए। एक परिवार ही उनके लिए सब कुछ है।
दोस्तों, एक बात बहुत साफ है कि जो देश के कानून मंत्री हैं उन्हें कानून की कितनी परवाह है यह अलग बात है, लेकिन उन्हें एक तरफ राहुल गांधी की बहुत चिंता है, गांधी परिवार की बहुत चिंता है, कांग्रेस की बहुत चिंता है और साथ ही साथ उन्हें चिंता है जजों की। याद रखिए उन्होंने रिटायर्ड जजों के बारे में क्या बोला था। उन्होंने साफ-साफ कहा था कि बहुत से रिटायर्ड जज ऐसे हैं जो टुकड़े-टुकड़े गैंग या यूं कहिए कि देश के विरोध में जो लॉबी काम कर रही है उसके साथ जुड़े हुए हैं। यह आलम भारतीय लोकतंत्र का है, उसी लोकतंत्र का जो इसी साल यानी 2023 में जी ट्वेंटी को होस्ट कर रही है। यहां पर जी ट्वेंटी होना है और हम दावा कर रहे हैं कि हम मदर ऑफ डेमोक्रेसी हैं। इसमें कानून मंत्री किरण रिजिजू इस बात पे चिंता नहीं करते कि पूरे देश में एक साथ ऐसी ताकतों का बोलबाला है जो खुद सरेआम कानून को हाथ में ले रहे हैं। आप देखिए, मोदी जी पहले ही परेशान थे कि संसद के भीतर राहुल गांधी लगातार उनके प्रिय उद्योगपति गौतम अडानी जी को निशाने पर ले रहे थे। उस समय संसद को म्यूट किया गया, माइक म्यूट किए गए और फिर भी जब राहुल गांधी नहीं माने, हम सब ने देखा, देश ने देखा, दुनिया ने देखा कि किस तरह से राहुल गांधी सांसद ही नहीं रहे, उनकी सा-, उनको बाहर निकाल दिया गया। और अब दिक्कत यह है कि सब कुछ के बावजूद वे खुद जा रहे हैं, पहुँचते हैं सूरत, क्योंकि सूरत कोर्ट ने ही वह फैसला दिया जिसके आधार पर उनको दो साल की सजा हुई। और तब भी भाजपा जिस तरह से परेशान है, उससे एक बात साफ है, चाहे मामला मोदी जी के इस भाषण का हो, जहाँ वो खुलकर बोलते हैं कि 2014 के बाद से देश में कुछ लोग हैं जो उन्हें बदनाम, ध्यान दीजिए यहाँ देश की बदनामी का बात नहीं है, ना ही अडानी जी की बदनामी की बात है, यहाँ वे साफ-साफ शब्दों में कहते हैं कि उन्हें बदनाम करने के लिए कुछ लोगों ने सुपारी दे रखी है।
इसके लिए इन लोगों ने भांति भांति के लोगों को सुपारी दे रखी है और खुद भी मोर्चा संभाले हुए हैं।
आइए सुनते हैं देश के गृह मंत्री अमित शाह जी को। थोड़ा ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, अमित शाह जी बहुत गुस्से में बात कर रहे हैं और गुस्से में वे बोल रहे हैं कि अगर उनकी सरकार आई तो, जी हाँ, ये बात कर रहे हैं बिहार के संदर्भ में, और नीतीश सरकार को खुलेआम चेतावनी देते हुए कहते हैं कि अगर यहाँ पर उनकी सरकार आई तो दंगा करने वालों को वे उल्टा लटका देंगे। ये शब्द हैं देश के गृह मंत्री के। आइए सुनते हैं।
बिहार के बिहार शरीफ में आग लगी है, सासाराम में आग लगी है, बिहार शरीफ नालंदा तो नजदीक ही है, चिंता हो रही है सबको। मैं आपको कहता हूँ, 24 में मोदी जी को पूर्ण बहुमत दीजिए, 40 में 40 सीटें, और 25 में भाजपा की सरकार बनाइए। ये दंगा करने वालों को उल्टा लटका कर सीधा करने का काम ये भारतीय जनता पार्टी करेगी।
बहुत खूब गृह मंत्री जी अमित शाह जी, बस एक दो सवाल आपसे पूछने हैं। हालाँकि आपको पसंद नहीं है कि कोई आपसे सवाल पूछे और टेढ़े सवाल तो बिल्कुल भी नहीं आप गवारा करते हैं, लेकिन फिर भी देखिए इस शख्स को, यह शख्स आपकी ही पार्टी का विधायक है, तेलंगाना से विधायक राजा सिंह। क्या आप इन्हें उल्टा लटका सकते हैं? और अगर लटका सकते हैं तो अभी तक क्यों नहीं लटकाया आपने? देश की जनता अपने गृह मंत्री से जरूर यह जानना चाहेगी कि यह शख्स और इस तरह के अनगिनत शख्स जो देश में घूम घूम कर नफरत और दंगा फैला रहे हैं, उनके खिलाफ क्यों चुप है भारतीय जनता पार्टी और भारतीय जनता पार्टी की सरकारें? मैं इस शख्स को हिंदू राष्ट्र के लिए उपद्रव करने वाला, दंगा फैलाने वाला भी नहीं कहना चाहती। वजह साफ है, मेरा साफ मानना है कि कोई भी शख्स, जी हां, कोई भी शख्स जो सरेआम दूसरे इंसान को, दूसरे धर्म को मानने वालों को पब्लिक प्लेटफॉर्म पर खड़े होकर मां बहन की गालियां दे, जी हां, वो शब्द हम आपको सुना नहीं रहे हैं, लेकिन वे वीडियो वायरल हैं जहां पर वह सरेआम मां बहन की गालियां दे रहा है मुसलमान समाज को, सरेआम मुस्लिम महिलाओं पर हिंसा की बात कह रहा है। मेरा मानना है वह किसी भी धर्म का हो नहीं सकता। सवाल बहुत सीधा है अमित शाह जी कि आपको ये तमाम लोग जो दंगा फैलाते हैं, जो सरेआम मंच पर खड़े होके देश के कॉन्स्टिट्यूशन की धज्जियां उड़ाते हैं, वे सब दिखाई नहीं देते, क्योंकि वे सब, सब के सब या तो सीधे सीधे आपकी पार्टी से जुड़े हुए हैं या आपकी पार्टी के और आरएसएस के जो अनगिनत संगठन हैं उनसे जुड़े हुए हैं। मिसाल के तौर पर गृह मंत्री जी, आपने यह वीडियो देखा ही होगा, यह उत्तर प्रदेश से आया है। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज का यह वीडियो है। यहाँ ईसाई धर्म मानने वालों के एक जमावड़े पर सरेआम हमला होता है, कुछ लोग पहुंचते हैं और बताया जाता है कि मामला धर्म परिवर्तन का है। और जिस तरह का हंगामा है, जिस तरह से हंगामा पैदा किया जाता है, ऐसा लगता है कि इस देश में सिर्फ और सिर्फ एक ही धर्म को मानने वाले लोग रह सकते हैं या अपने धर्म की प्रैक्टिस कर सकते हैं। क्या वाकई यही आपका नया विधान है? गृह मंत्री के साथ-साथ आप भी देखिए बिहार का यह वीडियो। इस तरह के अनगिनत वीडियो रामनवमी के समय देश भर में जो हिंसा फैली, फैलाई गई, साजिशाना फैलाई गई, वे वीडियो सबके सामने आए हैं। अनगिनत वीडियो हैं, हम सारे वीडियो आपको नहीं दिखा सकते, ना दिखाना चाहते हैं, लेकिन ये सुनिए चीखें, बिहार से मोहम्मद सज्जाद की चीखें। वे एक मजदूर हैं और वे कह रहे हैं कि पुलिस की मौजूदगी में पूरा घर जला दिया गया।
हमरे पे कुछ भी नहीं बचा, मजदूर आदमी है, सब जला दिया, सब अपना सब लूट के ले गया सब। पचास पचास का पुलिस यहाँ खड़ा हुआ रहा सब सारा। उसके बाद में कोई सभी मतलब ये घर का हिफाजत नहीं किया सर। पचासों पुलिस खड़ा होकर मतलब कि सारा हमारा घर से लुटवा दिया सब। सारा पुलिस मतलब वही सब मतलब कि लूटने वाले तरफ से मतलब कि कह रहा था सब सब लूट के ले गया सब हमारा सर सब टोटल सब सारा चीज लूट के ले गया सब सारा तहस नहस कर दिया।
मोहम्मद शहजाद कुरैशी पड़ेगा सर। सारा सामान अपना लूट के ले गए सर अपना अपना मजदूर यहाँ तक कि कुरान कुरान जला दिया सर सर।
ठीक। आइए आइए इधर आइए।
चलते हुए कुरान तीस तीस पारा था सब सब कुरान जला दिया सर सब देखिए। सब कुरान कुरान जला दिया।
क्यों गृह मंत्री जी, जब आप बात कर रहे थे बिहार में उल्टा लटकाने की, तो क्या आप मोहम्मद सज्जाद को भी न्याय दिलाने की बात कर रहे थे? दोस्तों, जिस तरह से पूरे देश में रामनवमी के नाम पर हिंसा फैलाई गई, जिस तरह से हैदराबाद से लेकर कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, अनगिनत राज्यों में हिंसा हुई, हिंसा करवाई गई, उसका सच हम सब जानते हैं। यह पहली बार नहीं हुआ, लेकिन जिस तरह से आयोजित हुआ, जिस तरह से मस्जिदों के सामने उपद्रव किया गया, उपद्रवी भीड़ को खुलेआम छूट दी गई, दरअसल ये सारी उपद्रवी भीड़ यह चाहती थी कि सामने से मुसलमान इस पर हमला करे और एक बड़ा बवाल कटे। मैं यहाँ अपनी आशंका आपके साथ शेयर करती हूँ, क्योंकि ध्यान रहे, अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर लगातार ये जिक्र किया जा रहा है, इस बात की चेतावनी दी जा रही है कि भारत में बहुत तेजी से जेनोसाइड यानी बड़े पैमाने पर हिंसा और संहार की पृष्ठभूमि बन रही है। एक और तथ्य जो बहुत अहम है, जब अक्सर भारतीय जनता पार्टी या मोदी सरकार के नेता गृह मंत्री जी भी कहते हैं कि हमारे राज में दंगे नहीं होते, मैं उन्हें याद दिलाना चाहूंगी उनके ही आंकड़े, सरकारी आंकड़े, एनसीआरबी का जो पूरा का पूरा रिकॉर्ड है, हम सब जानते हैं इसमें बहुत कम केसेस दर्ज होते हैं, लेकिन अगर एनसीआरबी का डाटा आप लें, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो का डाटा, वह बताता है कि 2014 से लेकर 2020 के बीच 5415 सांप्रदायिक हिंसा के मामले दर्ज हुए, जिनमें से 2019 में 25 हुए हैं, जिसमें उत्तर प्रदेश में 9 है, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश भी इसी सूची में आगे चल रहा है। 2021 में भी इस तरह की हिंसा में हरियाणा, गुजरात, मध्य प्रदेश अव्वल पर हैं। यह बताने की जरूरत नहीं है ना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को और ना ही गृह मंत्री जी को या फिर उनके किसी भी मंत्री को कि ये जो हिंसा हो रही है, इस हिंसा के पीछे कौन लोग हैं, क्योंकि वे सब सार्वजनिक तौर पर कैमरों पर हिंसा कर रहे हैं, कहीं पर हिंसा छुप कर नहीं हो रही। दोस्तों, देश के नेताओं को देश की इमेज, छवि की परवाह होनी जरूरी है, लेकिन देश की छवि और एक नेता की छवि देश का विरोध और एक नेता का विरोध, क्या ये दोनों पर्यायवाची हैं? नहीं। इसी क्रम में बहुत जरूरी है एक दो घटनाओं का जिक्र करना। मिसाल के तौर पे देखिए, पांच महीने पहले गुजरात में बिल्किस बानो के साथ बलात्कार करने वाले और उनके परिजनों की हत्या करने वाले ग्यारह लोगों को मोदी सरकार ने इस आधार पर छोड़ा था कि उनका आचरण अच्छा है, गुड कंडक्ट के आधार पर इन्हें अमृत काल में छोड़ दिया गया जब देश पचहत्तरवीं आजादी की सालगिरह मना रहा था। अब देखिए यह सिलसिला किस तरह से जारी है। ये जो नज़ीर बनी थी छोड़ने की बलात्कारियों को, उसे दूसरे ढंग से लागू किया गुजरात की अदालत ने। पंचमहल में सत्ताईस आरोपियों को, जिन पर दो हज़ार दो में बारह से अधिक भारतीय नागरिकों के साथ बलात्कार करने और हत्या करने का मामला दर्ज था, उन्हें रिहा कर दिया। कहा कि इनके खिलाफ पर्याप्त साक्ष्य नहीं थे। अब आप देखिए, शायद अदालत ने सोचा कि इन तमाम लोगों को अगर सजा वो सुना भी देंगे तो फिर इन्हें बाद में तो रिहाई मिल ही जाएगी गुड कंडक्ट के आधार पर, क्योंकि मरने वाले और बलात्कार जिनका हुआ वे सब मुसलमान थे, हालांकि सब के सब भारतीय नागरिक थे। मामला सिर्फ गुजरात का ही नहीं है, पूरे देश में न्याय का हाल तकरीबन एक सा है और इसकी ताज़ा मिसाल आई है उत्तर प्रदेश के मलियाना से। जी हाँ, छत्तीस साल पहले 1987 में बहत्तर तिहत्तर मुसलमानों को सरेआम मार डाला गया था। मैं भी पिछले साल जब 35 साल हो गए थे इस इंसिडेंट को, इस घटना को, वहां पर गई थी न्यूज़ क्लिक टीम के साथ। देखिए यह रिपोर्ट, यह रिपोर्ट और यह जजमेंट अपने आप में बता रहा है कि किस तरह से जो पूरी की पूरी न्याय प्रणाली है उसमें जो उनतालीस लोग बरी किए गए हैं, वह क्या बता रहा है। वह बता रहा है बहुत ही साफ शब्दों में कि जब मारने वाली सत्ता हो, उसके साथ खड़ी पुलिस पीएसी हो, तो न्याय मिलना कितना दूभर होता है। मलियाना एक टेस्ट केस इसलिए भी है क्योंकि यहां पर एफआईआर ही गायब हो गई थी और महज तीन साल पहले एफआईआर मिली थी। और आप देखिए, तीन साल में एफआईआर का मिलना और फटाफट लोअर जज का फैसला सुनाना और कहना कि कोई भी दोषी इसलिए नहीं है क्योंकि सबूत ही नहीं है। जबकि हम जब वहां पहुंचे थे उनमें से कई लोगों ने जो गवाही हमें सुनाई थी, एविडेंस हमें दिए थे, उनकी तो गवाही तक कोर्ट में नहीं हो पाई और खास तौर से उस शख्स की जिनके घर के 11 लोगों को काट डाला गया था और कुएँ में उनकी लाशें फेंक दी गई थी। यह है भारत में लोकतंत्र की कहानी का न्यायिक हिस्सा।
कोई दंगा फसाद नहीं हुआ, यहाँ तो सीधा सीधा हमला हुआ। जब मैं गोली लगी तो मैं अपने घर की छत पे जीने के ऊपर चढ़ के देखने के लिए जा ही रहा था। जो जीने पे पहुँचा तो पहुँचते ही मेरे जो है ये गोली लगी।
घर में कुछ बचा ही नहीं था, ना सामान था, ना कोई परिवार का मेंबर था, सब कुछ जला दिया था उन्होंने। मकान को पूरे पूरे परिवार को कत्ल करने के बाद मकान का सब सामान लूट लिया और चलते चलते आग लगा दी उन्होंने। उसमें कुछ था ही नहीं। रहते कहाँ, किसके घर जाके रहते? अपना कोई कुटुंब नहीं, खानदान नहीं, घर नहीं, परिवार नहीं।
दोस्तों, जिस समय आप, हम और मीडिया का एक हिस्सा मोदी जी की डिग्री को लेकर बेहद फिक्रमंद है, अलग-अलग ढंग से गाने, पुराने दिनों के गाने याद आ रहे हैं लोगों को, फोटोज आ रही हैं, सब कुछ हो रहा है, कोई शख्स भी सामने आ रहा है जो यह दावा कर रहा है कि इंटायर पॉलिटिकल साइंस उनके पिता ने मोदी जी के साथ पढ़ी थी। यह सब सिलसिला जब चल रहा है, ऐसे में न मोदी जी को याद आ रहा है, न गृह मंत्री जी को याद आ रहा है, न उनकी पूरी टीम को याद आ रहा है कि इस देश का अन्नदाता भीषण संकट को झेल रहा है। असमय बारिश ने फसल को चौपट किया है और इसमें बहुत जरूरी है सरकारी हस्तक्षेप और मदद। शायद इस मदद की मांग को हमें और आपको आगे बढ़ाना जरूरी है। शुक्रिया।